Hello everyone, I am Himanshu Bharti and you are watching Still Studying YouTube channel. तो आज हम लोग class 8 civics का chapter 3 पढ़ने जा रहे हैं, जो है Parliament and the Making Of Laws. तो इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे कि Parliament क्या होता है, Parliament के अलग अलग हाउसेस जैसे Lok Sabha, Rajya Sabha, वो क्या होते हैं, उनके मेंबर सिलेक्ट कैसे होते हैं और जो Parliament होता है उसका क्या क्या रोल होता है, क्या क्या फंक्शंस होते हैं, वो सारी चीज़ें हम लोग इस वीडियो में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले दिया हुआ है why should people decide, लोगों को decide करने का क्यों ज़रूरत है, मतलब डिसीजन में पार्टिसिपेट करने का क्या ज़रूरत है। The harsh experience of colonial rule as well as the participation of different people in the struggle of freedom. तो जो स्ट्रगल था फ्रीडम वाला, मतलब जो फ्रीडम फाइटर्स ने स्ट्रगल किया था हमारे देश को आज़ाद करने के लिए, उसमें जो हमने प्रॉब्लम्स फेस की, जो जो एक्सपीरियंस हमने, अ, अनुभव जो हमने पाया, उस हिसाब से जो नेशनलिस्ट थे, जो, अ, राष्ट्रीय लोग थे, मतलब जिन्होंने ये क्रांतिकारी जो थे, उन्होंने ये पाया, ये सोचा, समझा कि जो सारे लोग हैं एक आज़ाद इंडिया में, उन्हें ज़रूरत है पार्टिसिपेट करना डिसीजन मेकिंग में। Thus to fulfill the dreams and aspirations of the freedom fight struggle. तो ये जो सपना था नेशनलिस्ट का, क्रांतिकारियों का, after the constitution of independent India that laid down the principle of universal adult franchise. तो ये जो इनका सपना था इन नेशनलिस्ट का, वो पूरा करने के लिए उस सपने को, अ, मतलब बाद में चलकर जब, अ, कॉन्स्टिट्यूशन आया तो एक प्रिंसिपल आया जो था यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज। तो इसके ज़रिए जो, अ, जो भी एडल्ट थे हमारे देश में, उन्हें राइट टू वोट दे दिया गया था, उन्हें वोट देने का अधिकार दे दिया गया था। तो जो भी 18 से ज़्यादा एज वाले, फिर 18 की एज वाले जो भी लोग थे, मतलब जो भी युवा थे हमारे देश में, उन्हें, अ, राइट टू वोट दे दिया गया था। वो लोग अपने Representatives को इलेक्ट कर सकते थे। अब नेक्स्ट है पीपल एंड देयर Representatives, लोग और उनके, अ, Representatives. The decision of people that creates a democratic government and decides about its functioning. तो जो लोगों का डिसीजन है वही एक डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट बनाता है और उसके कैसे फंक्शन करना है डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट को, ये भी decide करता है। The Parliament which is made up of all representatives together controls and guides the government. तो जो Parliament होता है वो सारे Representatives जो होते हैं उनको एक साथ मिलाकर बनता है और ये जो, अ, Parliament होता है वो Control करता है, Guide करता है हमारे गवर्नमेंट को। The role of the Parliament, Parliament का क्या रोल होता है? The country is divided into numerous constituencies. तो जो हमारा देश है वो अलग-अलग कॉन्स्टिट्यूएंसीज में डिवाइड किया गया है। And each of these constituencies elect one person to the Parliament. और ये जितने भी, अ, कॉन्स्टिट्यूएंसीज हैं वो अपने अपने Representatives को, मतलब कि उन सारे कॉन्स्टिट्यूएंसीज से एक एक रिप्रेजेंटेटिव इलेक्ट होता है और वो जाता है Parliament में। Once elected these candidates became members of Parliament और MPs। तो जो ये जो, अ, Representatives हैं, जब ये इलेक्ट हो जाते हैं, जब ये कैंडिडेट्स इलेक्ट हो जाते हैं, उसके बाद ये एमपी बन जाते हैं, member of parliament. These MPs together make up the parliament. और ये जो सारे एमपी लोग होते हैं, जो मेंबर्स ऑफ Parliament होते हैं, वो सारे एक साथ मिल के Parliament बनाते हैं। <clears throat> The Lok Sabha usually elected once every five year, मतलब कि हर पाँच साल पे जो Lok Sabha होता है उसके इलेक्शंस होते हैं। After inform sorry after formation the parliament needs to perform the following function, मतलब कि जब Parliament बन जाती है पाँच साल के बाद, नई जब Parliament आती है जिसमें नए नए मेंबर्स होते हैं, जब वो बन जाती है तो Parliament को तीन चीज़ों का मतलब ख्याल रखना पड़ता है, तीन रोल निभाने पड़ते हैं इम्पोर्टेंट। तो उसमें पहला है to select the national government. सबसे पहले वो National Government को सेलेक्ट करती है, फिर controlling, guiding and informing the government, ये होता है उसका दूसरा रोल। और तीसरा फंक्शन होता है उसका लॉ मेकिंग का। तो जो लॉ मेकिंग होता है उसमें लॉज बनाए जाते हैं, और जो <clears throat> सिलेक्शन ऑफ ये National Government है इसमें सरकार को चुना जाता है, जैसे प्राइम मिनिस्टर जो हैं हमारे, उसको इस फंक्शन के तहत अंदर में बनाया जाता है। <clears throat> तो चलिए पढ़ते हैं कि कैसे जो हमारे पीएम है या फिर जो National Government है वो कैसे सेलेक्ट होती है। The parliament in India consist of president, the Rajya Sabha and the Lok Sabha Sabha. तो जो हमारा Parliament है वो इंडिया में तीन चीज़ों से मिलकर बनी है या फिर तीन चीज़ें होती हैं हमारे Parliament में। पहला होता है प्रेसिडेंट, दूसरा Rajya Sabha, तीसरा Lok Sabha. Lok Sabha क्या होता है? For a political party to form the government in Lok Sabha. तो Lok Sabha में किसी पॉलिटिकल पार्टी को अपना गवर्नमेंट बनाने के लिए, मतलब अपना राज्य चलाने के लिए कह सकते हैं, they must have a majority of elected MPs, मतलब कि जो MPs उन, उनके इलेक्ट हुए हैं उनके मेजोरिटी में होने चाहिए, तभी भी जो पार्टी है वो रूलिंग पार्टी बन पाएगी Lok Sabha की। Since there are four fifty sorry five forty three elected and plus two nominated members in Lok Sabha, तो जो मेंबर्स होते हैं Lok Sabha के वो होते हैं पूरे मिला के पाँच सौ पैंतालीस, फाइव हंड्रेड फोर्टी फाइव, जिसमें से जो दो होते हैं वो एंग सॉरी हाँ जो दो होते हैं वो नॉमिनेट किए जाते हैं प्रेसिडेंट के द्वारा। To have a majority party, तो किसी भी पार्टी को मेजोरिटी बनने के लिए इनका आधा मतलब हिस्सा, मतलब इस जो जो नंबर है फाइव फोर्टी फाइव का, इसका आधा होना ज़रूरी है, जो है टू सेवेंटी टू। मतलब कि किसी भी जो रूलिंग सॉरी कोई भी जो पार्टी है उसको मेजोरिटी बनने के लिए, रूलिंग पार्टी बनने के लिए उसको टू सेवेंटी टू जो MPs हैं उनकी संख्या होनी चाहिए, फिर उससे ज़्यादा की संख्या होनी चाहिए, तभी जाकर कोई भी रूलिंग पार्टी, सॉरी कोई भी पार्टी जो है वो रूलिंग पार्टी बन जाएगी। If different political parties join together to form the government then this is known as coalition government. तो कभी-कभी क्या होता है, जो Parliament होता है उसमें जो जो पार्टीज़ होती हैं, कभी-कभी ये जो 272 का जो आंकड़ा है वो नहीं छू पाती, इसीलिए कोलिशन करना पड़ता है। कोलिशन क्या होता है, मतलब ये जो मेजोरिटी सॉरी ये जो हाफ नंबर ऑफ वो मेंबर्स हैं उनको रीच करने के लिए, वहाँ तक पहुँचने के लिए जो पार्टीज़ होती हैं वो एक साथ मिल जाती हैं और जब मिलती हैं तो उसे कोलिशन गवर्नमेंट कहा जाता है। The Prime Minister of India is the leader of the ruling party. तो जो रूलिंग पार्टी बनती है, मेजोरिटी जो पार्टी होती है वो रूलिंग पार्टी बन जाती है, और जो रूलिंग पार्टी बनती है उसका जो लीडर होता है वो बनता है prime minister. From the MPs who belong to her party, मतलब जो प्राइम मिनिस्टर हैं उनके पार्टी में जो जो MPs हैं उनको खुद प्राइम मिनिस्टर सेलेक्ट करेंगे कि वो लोग क्या-क्या काम करेंगे, वो किस किस चीज़ों के इंचार्ज बनेंगे। उसके बाद है Rajya Sabha क्या होता है। The Rajya Sabha functions primarily as the representative of the state. तो जो Rajya Sabha होता है वो रिप्रेजेंटेटिव ऑफ स्टेट होता है, मतलब स्टेट को रिप्रेजेंट करता है Parliament में, of India in the Parliament. हाँ, the Rajya Sabha can also initiate legislation and a bill is required to pass through the Rajya Sabha in order to become a law. मतलब जो Rajya Sabha होता है उधर से, मतलब कोई भी जो लॉ होता है अगर Rajya Sabha बना रहा है तो उसको Lok Sabha से होकर गुजरना पड़ता है लॉ को, और जो Lok Sabha अगर बना रहा है कोई लॉ तो उसको Rajya Sabha से होते हुए आगे जाना पड़ता है। मतलब कि जब तक Rajya Sabha उस पर अपना अप्रूवल नहीं देगा तब तक लॉ आगे नहीं जाएगा। The members of Rajya Sabha are elected by the elected members of legislative assembly of the various states. तो अलग-अलग जो स्टेट्स के लेजिस्लेटिव असेंबलीज होती हैं वो इलेक्ट करती हैं Rajya Sabha के मेंबर्स को। जैसे जो 543 जो मेंबर्स थे पूरे MPs जो थे वो अलग-अलग राज्य के होंगे, मतलब अलग-अलग राज्य के अलग-अलग कॉन्स्टिट्यूएंसीज से वो बिलोंग करते होंगे। तो किसी भी एक राज्य की जो कॉन्स्टिट्यूएंसीज हैं तो उधर से जो भी इलेक्ट हुए हैं मेंबर्स वो एक साथ मिलकर इलेक्ट करते हैं कि उस राज्य का कौन मतलब मेंबर बनेगा Rajya Sabha का। There are two thirty thirty three elected members plus twelve members nominated by the president. मतलब कि जो टोटल नंबर होता है, संख्या होता है आ, लोगों का मेंबर्स का Rajya Sabha में, वो होता है 245, जिसमें से जो 233 होते हैं वो आ, मतलब इलेक्टेड होते हैं और जो 12 होते हैं उनको नॉमिनेट किया जाता है प्रेसिडेंट के द्वारा।
To control, guide and inform the government. तो ये भी एक फंक्शन है हमारे Parliament का। The Parliament while in sessions, तो जो Parliament होता है उसका सेशन क्वेश्चन आवर से बिगिन होता है, चालू होता है। Through question hour MPs can bring out information about the working of the government. तो जो क्वेश्चन आवर होता है उसके माध्यम से जो एमपी लोग हुए हैं, सॉरी एमपी लोग जो हैं वो अपना मतलब जो क्वेश्चन है वो रखेंगे या फिर जो गवर्नमेंट है वो किस तरीके से काम कर रही है वो इन्फॉर्मेशन देंगे, वो बताएंगे Parliament को। The opposition party highlights the drawbacks in various policies and programs of the government. तो जो अपोजिशन होता है वो ये बताता है कि जो आ, हमारा जो रूलिंग पार्टी है या फिर जो गवर्नमेंट है हमारा वो कहाँ कहाँ पे गलत है, मतलब किन किन जगहों पे उनसे गलती हुई है, किस किन किन जगहों पे उनको इम्प्रूव करने की ज़रूरत है, and and mobilize popular support for their own policies. तो जो अपोजिशन होता है वो अपनी पॉलिसीज़ भी रखता है सबके सामने, जिससे कि उसकी पॉलिसी भी पॉलिसी पे भी थोड़ा सा प्रकाश डाला जाए। तो यहाँ पे एक क्वेश्चन भी आता है कि जो अपोजिशन पार्टी है वो क्या, मतलब क्या होता है अपोजिशन पार्टी। तो जो भी जो पार्टीज़ होती हैं मेजॉरिटी के अलावा किसी Parliament में, तो मेजॉरिटी के अलावा जो भी पार्टीज़ बचती हैं वही होती हैं opposition party. Parliament's approval is crucial for the government in all matters dealing with finances. तो जो भी वित्तीय मुद्दे मुद्दे होते हैं उनके लिए, मतलब उसमें काम करने के लिए, उसमें कुछ भी करने के लिए गवर्नमेंट को Parliament से अप्रूवल लेना पड़ेगा, मतलब वो बहुत ही ज़रूरी होता है। The MPs are sorry the MPs as representatives of people have a crucial role in controlling, guiding and informing the government. तो जो एमपी लोग होते हैं जो कि रिप्रेजेंटेटिव होते हैं, रिप्रेजेंट करते हैं लोगों के भावनाओं को, मतलब लोगों के बातों को Parliament में लाते हैं, तो उनके लिए एक बहुत ही क्रूशियल रोल है, मतलब वो लोग वो लोग एक रोल निभाते हैं बहुत इंपॉर्टेंट, वो है control and guiding and informing the government. वो लोग Control करते हैं या फिर Guide करते हैं और इन्फॉर्म करते हैं गवर्नमेंट को, मतलब Guide किस तरीके से करते हैं, अगर कहीं पे गवर्नमेंट गलत है तो वो बताएंगे और कहाँ कहाँ पे इम्प्रूव करने की ज़रूरत है वो इन्फॉर्म करेंगे, फिर Control करेंगे कि अगर कोई गवर्नमेंट गलत कर रहा है तो उसको रोकेंगे, तो वो कंट्रोलिंग हो जाएगा। How do new laws come about, मतलब नए नए लॉज कैसे आते हैं, कैसे बनते हैं। The Parliament has an important role in making laws. तो जो Parliament है उसका एक बहुत ही महत्वपूर्ण रोल है लॉ बनाने में। There are many ways through which it it this takes place. मतलब ये जो लॉ मेकिंग है वो बहुत सारे तरीक़ों से होता है। जैसे लोग जो होते हैं वो कभी-कभी मतलब किसी किसी चीज़ की ज़रूरत होती है उन्हें, तो वो लोग प्रोटेस्ट करते हैं, वो लोग मतलब सरकार के सामने अपनी बातों को रखते हैं। Different groups in society that raise the need for a particular law. तो जो सोसाइटी के ग्रुप्स हैं अलग-अलग वो अपना एक ज़रूरत जो होता है उन्हें किसी भी लॉ का, वो लोग सॉरी गवर्नमेंट के सामने रेज करते हैं, दिखाते हैं कि हमें इस चीज़ की ज़रूरत है। As the parliament is sensitive to people's problems, तो जो Parliament है वो लोगों के प्रॉब्लम पे बहुत जोर डालता है। इसी कारण से जो प्रोसेस किया जाएगा, मतलब लोगों के जो बात है उसको पूरा करने के लिए, बातों को पूरा करने करने के लिए, बातों को रखने के लिए जो भी प्रोसेस किया जाएगा वो लॉ बन जाता है। From establishing the need for a new law to its being passed, तो एक नए लॉ के ज़रूरत मतलब ज़रूरत होने से लेकर के उसके पास होने तक हर स्टेज पे जो लोग होते हैं उनकी ज़रूरत होती है, मतलब उनका अप्रूवल या फिर उनकी आवाज़ों की ज़रूरत होती है। आवाज़ लोग बहुत सारे माध्यमों से देते हैं, जैसे टीवी हो गया, न्यूज़पेपर हो गया, तो इन सब चीज़ों से लोग अपनी आवाज़ को Parliament तक पहुंचाते हैं। Unpopular and controversial sorry controversial laws, तो जो Unpopular लॉ होते हैं और जो Controversial Laws होते हैं वो क्या होते हैं? Sometimes a law can be constitutionally sorry constitutionally valid. तो बहुत टाइम मतलब हमेशा होता है ऐसा, जब भी कोई लॉ पास होता है तो वो कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से तो वैलिड होता है, लीगल होता है, लेकिन जो लोग होते हैं वो कभी-कभी उसको जो लॉ होता है उसको पसंद नहीं करते <clears throat> और एक्सेप्ट नहीं करते, क्योंकि लोग को लगता है कि ये जो लॉ आया है उसके जो इंटेंशन है, उन उसके जो लॉ के जो इरादे हैं वो सही नहीं हैं, वो लोगों को हार्म करेंगे, इसलिए लोग इसे एक्सेप्ट नहीं करते हैं। The people might criticise this law, तो जो लॉ बनता है मतलब सॉरी जो लोग इस लॉ को पसंद नहीं कर रहे हैं, किसी भी लॉ को, इस लॉ के कोई भी अगर लॉ आ रहा है अगर उसे लोग पसंद नहीं कर रहे हैं तो उस लॉ को मतलब उस जो लॉ है उसको फिर से रिवाइज़ किया जाता है Parliament में और उसको फिर से चेंजेस ला के उसको फिर से सबके सामने लाया जाता है। The people might criticise the law, hold public meetings, write about it in newspapers, report to TV news channels. तो जो लोग हैं वो या तो लॉ को क्रिटिसाइज़ करेंगे या फिर जो पब्लिक मीटिंग्स हैं वो करेंगे या फिर प्रोटेस्ट भी करते हैं कभी-कभी लोग। यहाँ पे प्रोटेस्ट प्रोटेस्ट का एक फ़ोटो है यहाँ पे, fight today for a better tomorrow, मतलब कि अभी अगर लड़ेंगे तो हमारा जो आने वाला कल है वो बेहतर होगा। Report to news TV news channels, तो जो टीवी न्यूज़ चैनल्स होते हैं उनमें भी हम लोग रिपोर्ट करते हैं या फिर न्यूज़पेपर्स में हम लोग लिखवाते हैं अगर हमें कोई लॉ अच्छा नहीं लगे तो। When a large number of people begin to feel that a wrong law has been passed, तो जब ज़्यादा लोग समझ मतलब लोगों को लगने लगता है, बहुत सारे लोगों को अगर लगने लगे कि जो लॉ आया है वो सही नहीं है, वो गलत है, then the parliament has pressure to change the law. तो जो Parliament होता है उसके ऊपर प्रेशर बन जाता है इस लॉ को चेंज करने के लिए।
After electing representatives it is the duty of citizens to keep check on them. मतलब कि लोगों को इलेक्ट करने के बाद, अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को इलेक्ट करने के बाद लोग की ये जिम्मेदारी है, नागरिकों की ये जिम्मेदारी है कि जो उनका रिप्रेजेंटेटिव है उनके ऊपर ये लोग नज़र रखें, मतलब कि वो गलत कर रहा है, सही कर रहा है, इस बात की उन्हें खबर होनी चाहिए। तो यही था हमारा आज का चैप्टर, आज का टॉपिक। मिलेंगे आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय।